झांसी जिले के भ्रष्ट खनिज विभाग के अधिकारियों की मिलीभगत से बालू माफियाओं ने अब झांसी जिले में सारे रिकॉर्ड तोड़ डाले हैं। इन दिनों झांसी की गरौठा विधानसभा क्षेत्र बालू माफियाओं के लिए सबसे मुफीद क्षेत्र साबित हो रही है। यहाँ तक कि माफियाओं ने अब सीधे तौर पर पर्यावरण को भी खतरे में डाल दिया है। यहाँ कई स्थानों पर बेतवा नदी की जलधारा को रोका गया है, तो वहीं धसान नदी का पानी तो आगे बढ़ ही नहीं पा रहा, जिसकी वजह से कुछ क्षेत्रों में जल स्तर भी पूरी तरह नीचे चला गया है। यह तस्वीरें सच को बयां करने के लिए काफ़ी हैं। आपको बता दें कि यह नदी दो जिलों को जोड़ती है, लेकिन अब बालू माफियाओं ने झांसी जिले के देवरी और नदी के उस पार हमीरपुर जिले के बिलगांव को जोड़ दिया है और भारी मात्रा में यहाँ से वहाँ और वहाँ से यहाँ अवैध तरीके से प्रतिबंधित मशीनों को लगाकर प्राकृतिक संपदा को लूटा जा रहा है। हालांकि इन माफियाओं के पास कुछ जगह का पट्टा है, लेकिन यह लोग मानकों से दस गुना अधिक तक बालू का खनन कर रहे हैं। झांसी जिले से बालू का उठान करके उसे हमीरपुर के रास्ते बाहर भेजा जाता है। ऐसा नहीं कि यह सब कुछ किसी को पता नहीं। विधानसभा क्षेत्र के नेता और जिले के अधिकारियों को सब कुछ पता है, लेकिन आज तक कई खबरों के बाद भी कोई कार्रवाई अमल में नहीं जाती, जिससे यह भी स्पष्ट है कि इस करोड़ों अरबों के खेल में सत्ता दल के नेताओं के साथ जिले के भ्रष्ट और जिम्मेदार अधिकारी भी संलिप्त हैं। फिलहाल इस सब को देखकर जनता कह रही है कि बालू खनन में इस तरह तो कभी नहीं हुआ। झांसी से Sugar SIngh यादव व Anil Sharma के साथ Ravi Parihar की रिपोर्ट।